नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जसप्रीत कौर। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते हैं धमाकेदार 50। पुणे में शिंदे खेमे के विधायक तानाजी सावंत के दफ्तर में तोड़फोड़ की गई है। तोड़फोड़ का आरोप शिवसेना के कार्यकर्ताओं पर लगा है। गुजरात दंगों पर सुप्रीम कोर्ट से नरेंद्र मोदी को मिली क्लीन चिट के फैसले को अमित शाह ने सबको जवाब बताया। शाह ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने कई सालों तक झूठे आरोपों को चुपचाप सहन किया, लेकिन लड़ाई में धैर्य दिखाकर जीत हुई। एनआईए ने आतंकवाद से जुड़े मामले में जम्मू कश्मीर में 14 जगहों पर छापेमारी की। जम्मू कश्मीर पुलिस और सीआरपीएफ की मदद से अनंतनाग, बारामूला, बडगाम, बांदीपोरा, पुलवामा, सोपोर और श्रीनगर में छापेमारी की गई, जिसमें डिजिटल उपकरणों समेत कई अहम दस्तावेज बरामद किए गए। पंजाब में लुधियाना पुलिस ने मूसेवाला मर्डर केस में जसकरण सिंह नाम के एक शख्स को गिरफ्तार किया। जसकरण गैंगस्टर गोल्डी बरार के साथी बलदेव चौधरी को हथियार सप्लाई करता था, जिसे पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। यूपी में अग्निपथ योजना के खिलाफ किए गए उपद्रव पर एक्शन जारी। 30 जिलों में 81 दर्ज किए गए केस। अब तक 1551 आरोपियों की गिरफ्तारी हुई। कानपुर में महिला दारोगा ने दो कारोबारियों को उठाकर जमकर पीटा और उनके जेवर लूट लिए। कारोबारियों की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी महिला दारोगा को गिरफ्तार कर लिया है। जयपुर में दिन दहाड़े गुंडागर्दी का मामला सामने आया है। मारपीट की पूरी वारदात की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। 4 गाड़ियों से आए बदमाश व्यापारी से 15,000 रुपए लूट कर फरार हो गए। यूपी के उन्नाव में दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। दोनों पक्ष मरीज को निजी अस्पताल में भर्ती करवाने पर आपस में भिड़ गए। मारपीट का वीडियो भी सामने आया है। एमपी के सतना में बदमाशों ने युवक को अगवा कर उसके साथ मारपीट की। आरोपियों ने मारपीट का वीडियो बनाकर उसे वायरल भी कर दिया। यूपी के महोबा में कचरा फेंकने को लेकर विवाद हो गया, जिसके बाद दबंगों ने बुजुर्ग की पिटाई कर दी। पिटाई का वीडियो वायरल हो गया है। जोधपुर में बदमाशों ने शराब कारोबारी के साथ हाथ काट दिए। हाथ काटने की पूरी वारदात का सीसीटीवी भी सामने आया है। कानपुर में युवक की पिटाई का वीडियो वायरल हो रहा है। मामला 14 जून का है, जब युवक लोडर लेकर घर आया हुआ था, जहां उसी की गली में कार से आए दबंगों ने उसके साथ मारपीट की। असम के नगांव में भारी बारिश की वजह से निचले इलाकों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं, जिस वजह से वहां के कामपुर में लोगों को अपने घर छोड़ने को मजबूर होना पड़ा। असम के नगांव में बाढ़ का पानी भले ही कम हो रहा है, लेकिन अभी भी निचले इलाकों में स्थिति भयावह बनी हुई है। छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में एक घंटे हुई तेज बारिश की वजह से जिला अस्पताल में पानी भर गया। जिला अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर से लेकर वार्ड में पानी भरने से मरीजों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। जम्मू और कश्मीर के उधमपुर के पास जम्मू श्रीनगर हाईवे बंद होने की वजह से दूल्हा और दुल्हन को पैदल ही रास्ता तय करना पड़ा। बारात में शामिल लोग अभी भी पैदल ही रास्ता पार करते दिखाई दिए। गुजरात के अहमदाबाद में एक शख्स को तेज रफ्तार गाड़ी ने रौंदा। मौके पर शख्स की हुई मौत। घटना सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई।
बिहार के नालंदा जिले के दोराड़ी गांव के पास दो ट्रक की जोरदार टक्कर हो गई। हादसे के बाद दोनों ट्रकों में आग लग गई। बिहार के आरा में बिजली के एक ट्रांसफार्मर में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। हालांकि कुछ घंटे की मशक्कत के बाद आग बुझा दी गई, लेकिन बिजली कटने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। यूपी के मथुरा में चौकी इंचार्ज पर स्थानीय लोगों से मारपीट करने का आरोप। सीसीटीवी में लोगों से मारपीट करते दिखे पुलिसकर्मी, लोगों ने अधिकारियों की शिकायत की। मध्य प्रदेश के इंदौर में इंस्पेक्टर ने महिला पुलिसकर्मी को मारी गोली, फिर खुद को भी मारी गोली और आत्महत्या कर ली। महिला पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल। यूपी के आगरा में अतिक्रमण के खिलाफ एक बार फिर बुलडोजर चला है। बाह तहसील के मिलिक गांव में ग्राम पंचायत की जमीन पर अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाकर ध्वस्त कर दिया गया। गाजियाबाद के खोड़ा में जनरल स्टोर में आग लग गई। आग में एक ही परिवार के दो बच्चे समेत 6 लोग झुलस गए। हादसा गैस रिफिलिंग के समय हुआ। बीएसएफ भुज में इलाके से दो पाकिस्तानी मछुआरों को पकड़ा। 23 जून 2022 को शुरू हुए एक तलाशी अभियान में बीएसएफ के हाथ से यह कामयाबी लगी है। गोरखपुर में पूर्वोत्तर रेलवे के जीआरपी ने रेल में लूट करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। जीआरपी ने गैंग के 7 लोगों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से 33 मोबाइल और 80,000 से ज्यादा की नकदी बरामद की गई है। नवादा पुलिस ने साइबर अपराधियों के गिरोह का पर्दाफाश किया है। वारसलीगंज थाना पुलिस ने 7 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। कोटा में 200 करोड़ रुपए की ठगी मामले में एसआईटी ने एक और आरोपी को और कंपनी के डायरेक्टर योगेश कुलश्रेष्ठ को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों ने चिटफंड कंपनी के जरिए 2500 से ज्यादा लोगों को ठगी का शिकार बनाया। यूपी के मैनपुरी में खेत में खुदाई के समय करीब 4000 साल पुराने हथियार बरामद हुए हैं। इन हथियारों को द्वापर युग का बताया जा रहा है। राजस्थान में कोरोना काल में भर्ती किए गए 28,000 कोविड स्वास्थ्य सहायकों को हटाए जाने के विरोध में प्रदर्शन जारी है। पिछले 84 दिनों से सीएचए बहाली की मांग कर रहे हैं। अयोध्या में कारीगर श्री राम मंदिर निर्माण में लगने वाले पत्थरों पर आकर्षक नक्काशीदार डिजाइन कर रहे हैं। आगरा और राजस्थान के कारीगर दिन रात एक एक करके नक्काशी कर रहे हैं। यूपी के सीतापुर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में दो अंतरजनपदीय बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एक बदमाश के पैर में गोली लगने से बदमाश घायल हो गया। दिल्ली के बदरपुर में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ हुई। एनकाउंटर के समय 1 लाख का इनामी बदमाश गिरफ्तार किया गया। मध्य प्रदेश की दतिया नगरपालिका क्षेत्र में नाम वापसी के दिनों में कांग्रेस के 6 प्रत्याशियों ने अपने वार्डों से अपने नाम वापस कर सबको हैरत में डाल दिया और भाजपा के 6 प्रत्याशी निर्विरोध पार्षद चुने गए। मध्य प्रदेश की सिंगरौली में कुएं में गिरी भैंस को किया गया रेस्क्यू। 50 फीट गहरे कुएं में भैंस को कड़ी मशक्कत के बाद बाहर निकाला गया। कानपुर में रिश्वत लेने के आरोप में दारोगा गिरफ्तार किया गया। दो कारोबारियों से मारपीट कर लूटने और जेवर देने के नाम पर मांगने का आरोप है।
यूपी के मेरठ में एक शख्स ने सोशल मीडिया पर जिलाधिकारी की फोटो लगाकर दूसरे विभाग के अधिकारियों से मांगे पैसे, जिलाधिकारी ने पुलिस से की शिकायत। पंजाब के पटियाला से शमशान घाट के अंदर से मिले हैंड ग्रेनेड और बम, पुलिस ने कहा 40 से 50 साल पुराने हो सकते हैं ग्रेनेड और बम। दिल्ली के द्वारका में महिला की हत्या की गुत्थी सुलझी, पुलिस ने हत्या के आरोप में महिला के प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। चेन्नई में तेज आंधी में सड़क पर खड़ी गाड़ी के ऊपर गिरा पेड़, हादसे में बैंक मैनेजर की हुई मौत, 2 लोग गंभीर रूप से घायल हुए। गंगोत्री यमुनोत्री धाम की यात्रा पर लगातार रिकॉर्ड यात्रियों का आने का सिलसिला जारी है। दोनों धामों में अब तक 7,40,000 यात्री पहुंच चुके हैं। Masters of modern marketing award में news18 India का डंका, टीवी पर नंबर 1 कवरेज के साथ आउटडोर, रेडियो और सोशल मीडिया पर भी धूम मचाई। 4 करोड़ से ज्यादा लोगों तक पहुंचकर इतिहास बनाया और चुनाव की सबसे बड़ी कवरेज के लिए गोल्ड जीता। 1975 में देश में लगे आपातकाल के 47 साल पूरे होने पर बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट किया। ट्वीट कर जेपी नड्डा ने एक वीडियो भी शेयर किया है। रूस पर यूक्रेन की सेना का पलटवार, यूक्रेन की फौज ने लुहांस्क में आर्टिलरी से गोले दागने का वीडियो जारी किया है। यूक्रेन की सेना ने रूस पर किया हमला, रूस के हथियार और तेल टैंकरों को धमाके के साथ उड़ाने का दावा किया। इक्वाडोर में महंगाई के खिलाफ लोगों का गुस्सा एक बार फिर फूट पड़ा, जिसके बाद पुलिस ने बल प्रयोग करते हुए प्रदर्शनकारियों को खदेड़ा। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के गर्भपात के लिए संवैधानिक सुरक्षा को खत्म करने के बाद न्यूयॉर्क में जोरदार प्रदर्शन हुआ। न्यूयॉर्क शहर के वॉशिंगटन स्क्वायर पार्क में प्रदर्शनकारी जुटे। यूक्रेन के मिकोलाइव शहर में रूस ने एक बार फिर बमबारी तेज कर दी है। मिकोलाइव इलाके में गैस स्टेशन पर एक के बाद एक मिसाइल हमले किए गए। मिसाइल हमले का सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है। महायुद्ध के बीच यूक्रेन भी रूस पर लगातार पलटवार कर रहा है। यूक्रेन सैनिकों का रूसी सैनिकों पर गोली बरसाने का वीडियो सामने आया है। यूक्रेन सेना लगातार रूस पर पलटवार कर रही है। यूक्रेन की सेना ने रूस के टैंक को तबाह कर दिया। यूक्रेन की तरफ से इसका वीडियो भी जारी किया गया। रूस के साथ ही यूक्रेन पर चेचन लड़ाकों का भी हमला लगातार जारी है। चेचन लड़ाकों का फायरिंग करते वीडियो सामने आया है। चेचन लड़ाकों की तरफ से यह वीडियो जारी किया गया है।